इस वीडियो के अदर में बताऊंगा कि आप अपने फेस को कुछ इस तरह से कैसे एस्मूथ कर पाएंगे और अपने फेस को गोरा कैसे कर पाएंगे जस्ट इजी ट्रेट में ठीक है जैसे आप यहां पर देख सकते हैं बीफोर फोटो देखने के बाद आपको यह मन में होग कि यह फोटो विल्कूर एडिट नहीं होगा बट इस वीडियो में आपको कुछ इस टैप से फोटो को एसमूथ और गोरा करके और कालर गैडिंग आपको बताऊंगा कि आप अपने एकदम से बिकार फोटो को डल फोटो कुछ इस टैप से कैसे एडिट कर पाऊगे ठीक है तो वीडियो काफे ज्यादा इंट्रेस्ट होगा और वीडियो थोड़े से अच्छे लेगे तो वीडियो को लाइक किलेगा ठीक है और इस वीडियो में आपको ऐसे टूल के बारे में और ऐसा सेटिंग बताने वाला हूं यह जितना भी ब्लैक दिख रहा यह आप चुटक से फॉटो को एडिट करेंगे ठीक है फॉस्ट फॉटो को एडिट करेंगे ठीक है तो मैं क्या करूंगा स्नेपशीट को ओपिन करूंगा एंड उसके बाद इस पर टैप करके मैं फॉटो को एडिट करने के बाद आपको क्या करना है सिंपली आपको टूल स्वारे ऑप्श सब्सक्राइब सब्सक्राइब il noises जिसको डार कर लेना है भर काम कर दीना है यह आपका狂ड जितना न भी हाईलाइट देख रहा है उतस से हाथ और बहुत बारिके कई तरीके से आपको एक स्टेप आपको बताने से आप पर भारत देख सकते हैं यहाँ पर पे सबस्किलाप आ태 spinner क्लिक करें convictions कुछ इस तरह सेलेक्ट करके और यहां का सेसे सब्सक्राइब करने कवाद भाटनेस इंग्रीजि कर देंगा तो रेट खतम हो जाएगा कोरा हो जाएगा उसके आप उसके बाद देख सकते हैं कान में तो कान में मैं के और रेड्वाला है तो इसको सेटोड़ करूंगा उसके ब्राइट्ने इक्रीज कर दूंगा ठीकिए अब यहां पर आप देख सकते हैं जितना भी रेट रेट सा है इसको मैं कुछ इस तरह से बिलकुल खतम करदमारा खतम करने वाद फिर से मैं क्या करूंगा टूल स्वाले ऑप्शन भी हाँगा और मैं क्या करूंगा से इसके साथ तो फ्र डरक कर लेता हूं ठीक है act और उसके बाद यहाँ पर मैं प्राइटनेस क्रूंगेश कर तो टा कि गोरा होLe कुछ इस स्थे ठीक है इन उसके पाद आपको क्या करना एक कुछ इस स्थै भाइब पर मैं क्या करूंगा चस्मा का ब्लैक कर दूंगा कुछ इस तरह से ठीक है एंड जल्दी से में कर ले रहा हूं ठीक है देख सकते हैं गाइस बिफोर एंड आप्टर इसनेफ़ीट में फोटो को इंपोर्ट करने बाद कितना फड़क आ गया है अब आपको क्या करना है यहां से आपको टूल्स वाले ऑप्शन पे आना है और हीलिंग ऑप्शन पे आगर आपको क्या करना अपने फेस के जीतने में पिंपल और दाग स्पोर्ट है इनको रिमूब कर दाना है कुछी तरह से ठीक है यहां पर मैंने रिमूब कर लिया रिमूब करने के बाद मैं क्या करूंगा यहां से डन करने के बाद सो डन करने के बाद अब मैं क्या करूंगा इस फॉर्ट को सेफ कर लूँगा ठीक है तो पर यह से घ्डिक गाए इसेप करने के बाद मैं चलूगा है है मैंशिंब ऊप्रिंगुड के लिए घरके स्केट अंदर आने के बाद आपको क्या करना है यहां फैसे प्रता अपको क्या करना पंने खाल बना लेर लिए एंट ब्रॉस्ट वाल इसको select करना है यह मेरा favorite brush मैं हमेशा इसी से smooth करता हूं आपको चेटिंग में आणा मैं यह about a day रहा हूं ठीक है सबसे पहले यहां पर देख सकते हैं brush टाइप जो है मैं तीन रखनूंगा ठीक है और साइज अपने फॉटो को एकोर्डिंग रखना है ठीक है उसके बाद आपको क्या करना अपने फेस को बहुत अच्छे से स्मूथ कर लेना ठीक है याँ पर इतना सफ्ट्री स्मूथ होगा न कि मैं क्या ही बताऊं देख सकते हैं याँ पर थोड़ा सा अभी इधर उधर ब्लैक दबा नहीं होगा ठीक है जैसे ब्लैक ब्लैक पैच जो आ जाता है वो बिलकुल नहीं आएगा ठीक है इंब बहुत सफ काम करता है ठीक है अब देख सकते हैं यहां पर कितना अच्छा से यहां पर फेस से स्मूथ हो रहा है अभी मैं आपको दिखाता हूं कितना बारिकी से मैं यहां पर स्मूद कर रहा हूं बिलकूल यहां पर फेस खराब नहीं होगा ठेक है देख सकते हैं तो मैं यहां पर जल्दी-जल्दी थोड़ा सा फेस स्मूद कर लेता हूं नहीं तो वीडियो थोड़ी लम्मी हो जाएगी ओके दोस्कों तो आप देख सकते हैं यहां पर मैंने फाइनली अच्छे से प्रोपर तरीके से यहां पर मैंने अपने फेस को स्मूद कर लिया है ठीक है अब आप देख सकते हैं वीफोर एंड आप्टर ठीक है तो सबसे पहले आपको क्या करना है अपने जब आपने लेयर ड क्या होगा आपका जो ब्लैक पैच जो आजाता है बारवर आप लोग कमेंड करते हैं तो यहां से आप थोड़ा सकती कम करेंगे तो खतम हो जाएगा ठीक वह रिख मेरे अिरू नहीं है इसके बाद blending change करना है soft light I mean overlay रखने ठीक है इसके बाद एक color कि करूँगा यहां पर यह पर आपको color करना है ठीक है red color ठीक है इसके बाद आपको brush जो select करना में बता दे रहों यह आपे देख सकते हैं traditional में यह 3 नमबर यहां पर लिखा हुआ है paint brush 3 ठीक है इसको select करना है और कु है तो आप देख सकते हैं यहां फिर अफिर मेर दिखे कम कर दोगा ठीक है इसको में lightroom में थोड़ा ज्यादा कर लूँगा ठीक है यहां फ्लूप रगगर करऊंगा तो यह बिल्कुल फेक सा लगे गा तुसके बाद मैं इसको मर्च कर दोँगा एंड मर्च करने बाद also safe to divide उसके बाद light room में add करूँगा and lighter chrom एड करने के बाद यहां से कहांब हूब को सबसे पहले आपको light वाले option मे आना हैうわ or contrast तोड़ा से increase करना है और highlight को हऴका से कम करकर Темडू को हलका से increase करना और black को थोड़ा से कम करना ठीक है उसके आपको simply mix वाले option में आना है यहां पर lips का थोड़ा color सा थोड़ा सा increase कर लेना है और कम कर दूंगा इदर से थोड़ा सा कर दूंगा हो गया है तो यहां पर मैंने थोड़ा सा color grading किया था कुछ ज्यादा नहीं किया था ठीक है गाईज अब आप देख सकते हैं before and after so finally आपको अच प्रोपर तरीके से समाज आ गया कि आए फेस्फुक कैसे स्मूथ करना है खाए करना है ठीक है और और color grading भी फोड़ा से वीडियो अच्छे लगए हो तो प्ली प्लीज वीडियो को like कर दिजिए गाइज वीडियो को साथ लावे एंट टेक क्यार पाए एड़ मैं से प्लीश कर लिएज कर लोंगा